नमस्कार दोस्तों, आरेयस के 2021 के मेंस के एक्जाम में, एथिक्स के परचे के अंतरगत एक प्रश्न पूछा गया, यह प्रश्न कांट के नितिसास्त्र पर आधारित था, कि कांट अंतिम सुग की व्याख्या सापेक्ष यों निर्पेक्ष आधेश के आधार पर किस प्रकार करते हैं। आरेयस में भी एथिक्स के परचे के अंतरगत कांट पर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस सत्र में हम लोग इसी बात पर चर्शा करेंगे कि इमैनुवल कांट पर जो आरेयस के एड्मिनिस्ट्रेटिव एथिक्स के पाठ्ठेक्रम में, आरेयस 2021 में जो सवाल पूछा गया। और इसी तरह से कांट पर आईयस 2014 में भी एक सवाल पूछा गया। आईयस 2014 में जो सवाल था उस सवाल में कहा गया कि मनुस्य को सदैव साध्य मान कर व्यवहार करना चाहिए। कभी भी साधन मान कर व्यवहार नहीं करना चाहिए। आधुनिक तक्नीकी वैज्यानिक समाज के संदर्व में इसके नहीतारतों को सवस्ट करें। यहाँ पर कि क्या प्रश्ण था प्रस्ण था कि मनुस्य को मनुस्य को सदैव सदैव साध्य मान कर साध्य मान कर व्यवहार करना चाहिए। साधन मान कर नहीं। कि साधन मान कर नहीं और फिर इसमें कहा गया कि आधुनिक तक्निकी कि बैज्ञानिक समाज के संदर्व में इसके नहितारतों की व्याख्या करें इसके नहितारतों की व्याख्या करें जब अब कांट का नीतिसास्थ पढ़ेंगे पहली बात यह है कि यह कथन कांट के द्वारा दिये गए कथन पर आधारित है और दूसरी बात यहां पर यह कि कांट का एक निर्पेक्च आदेश का सिध्धान्त है उस निर्पेक्च आदेश के सिध्धान्त में वे पांच सूत्रों की बात पांच निर्पेक्च आदेश के नियमों या सूत्रों की बात करते हैं तो वह यह जो कथन है इस पर क्या आधारित है बहुत सरल भासा में कि आईएस में 2014 में ही निर्पेक्ष आदेश और उसमें जो उनका जो साथ ध्यमानने का जो सूत्र रहा है कि प्रतेक मनुस्य को साथ ध्यमाना जाए साधन नहीं इस पर प्रश्न पूछ लिया गया है आरेस 2021 में प्रस्न पूछा गया कि का रहनत अंतिम शुभ की अलटीमेट जो गुड है एस अलटीमेट गुड की व्याख्या गुड की व्याख्या किस प्रकार सापेक्ष वह निर्पेक्ष आदेशों के आधार पर करते हैं आरेस 2021 के प्रश्ण को सबसे पहले मैं लूँगा यह फाइब बारकर क्वेश्चन था पचास शब्दों में इसका उत्तर लिखना था लेकिन जो मैं आप से विवेचन करने जा रहा हूं इसमें अगर यह प्रश्ण सो शब्दों में भी पूछा जाता है तो भी उसका आप उ तो इस प्रश्ण में जो बात पूछी जा रहे ही उसको समझना कैसे है आखिर अल्टीमेट गुड का क्या कॉंसेप्ट होता है कांट ने अल्टीमेट गुड को अंतिम सुभ को कैसे एक्स्प्लेइन किया और अंतिम सुभ को कैसे कैटोगोरिकल इंपरेटिब निरपेक्ष आदेश से जोडते हैं यह कनेक्शन भी आपको बताना पड़ेगा तो अगर मैं आरेयस आरेयस 2021 के इस कांट के अंतिम सुभ वाले अल्टीमेट गुड वाले प्रश्ण की एंसर फॉरमेटिंग करूं तो इस एंसर फॉरमेटिंग में सबसे पहले मैं आपसे यह डिसकस कर स रहा हों के अंतिम शुभ क्या होता है और कांटे खैसे अंतिम शुभ को EXPLAIN करते हैं कांट के यहां जब देखने हैं पचास चबडों के लिए उस पर हम आ सकते हैं फिर आप जब ये देखेंगे कि कांट के यहां जब आप अन्तिम सुभ को परिवासित करने के लिए आगे बढ़ेंगे तो कुछ लोग मनुष्य के जीवन में अंतिम सुख की जो व्याक्या है वह सुख से करते हैं प्लेजर से करते हैं जितने सुखवादी हैं वे अंतिम सुख की व्याक्या सुख के आधार पर करते हैं कि सुख ही केवल मनुष्य के लिए अच्छा होता है सुख ही सुभ है और वही अंतिम सुभ है जो बाकी जितनी चीजे हैं वो सुख के लिए साधर मात्र है तो एक व्याक्या क्या है अंतिम सुख क्या है सुख है ये व्याक्या कौन करते हैं सुखवादी करते हैं लेकिन कांट ये कहते हैं कि इस दुनिया में केवल एक मात्र ऐस चीज है जो अपने आप में अच्छी है बिना किसी परिस्थिती के बिना किसी परिडाम के बिना किसी शर्त के अपने आप में अच्छी है और उस वास्तों में तक्त को वो कहते हैं गुडविल इसको हिंदी के किताबों में सुबसंकल्प भी कहा गया है और कुछ हिंदी के कि ताबों में इसका अनुवाद सदिक्षा भी किया गया सदिक्षा तो गुडबिल को कांट क्या है इस दुनिया की एक मात्र ऐसी चीज बानते हैं जो अपने आप में अच्छी है अब यहां पर गुडबिल ही अंतिम सुभ है लेकिन जो गुडबिल है वो अपने आप में क्या है क्या जब हम सुख की कामना से कोई कारे करते हैं तो वो क्या गुडबिल के अंतरगत आएगा कांट कहते हैं नहीं क्या हम स्वाभाविक प्रवित्तियों से वशीभूत होकर जो कारे करते हैं क्या वह गुडबिल के भीतर आएगा कांट का उतर है darfी कि फिर कांट का कांट के यहां गुडबिल क्या है तो आप यहां पर बताएंगे कि कांट के यहां जो शुब संकल्ब है शुब संकल्ब जो है वह कर्तब के चेतना है कर्तब के लिए कर्तब करना है कई बार हम अपने कर्तब की पूरती सुखों के लिए करते हैं किसी लक्ष के लिए करते हैं कांट उसे अपने आप में अच्छा नहीं मनते कांट के यहां गुडबिल का मतलब है करतब की चेतना से प्रेरित होकर किये जाने वाले कर्म तो करतब के लिए करतब कांट के यहां क्या है सुभसंग कल्प है और कांट के यहां जो करतब बिके लिए करतब है यह दरसल सापेक्ष आदेश नहीं है यह करतब के लिए करतब बे दरसल क्या है यह निर्पेक्च आदेश है दरसल जो कारे हम किसी लक्च किसी परिदाम से को परिदाम के निर्धानन के हिसाप से करते वह कार एक लक्ष या परिडाम के साफ एक्ष है कांट का कहना है कि ऐसे कार नैतिक रूप से सुब हो यह जरूरी नहीं है इसलिए कांट ने यहां पर करतब्य के लिए करतब्य के सिद्धान्त को निरपेक्ष आदेश के रूप में क्या है प्रतिपादित कि कुछ नियम होते हैं यह नियम जो होते हैं हमारी बुद्ध के द्वारा दिये जाते हैं और यह जो नियम होते हैं यह सारभावमिक होते हैं यह जो नियम होते हैं इनमें एक आदेशातमक तत्त होता है यह नियम जो होते हैं परिणाम निरपेक्ष होते हैं और इसलिए यह निरपेक्ष आद के आधार पर करें जो नियम हमारी एक्छाओं प्रवित्तियों समवेगों आधिसे संचालित नहों निर्पेक्ष आदेश वो क्या है केवल और केवल करतब की चेतना से संपाधित हो तो वैसी स्थिति में हम निर्पेक्ष आदेश के अनुसार कारे कर रहे हैं तो बहुत संच तरफ में आपको इन तीनों पॉइंट निक संकल्प से जुड़ा हुआ है संचलत कर तब की चेतना है और कर तब की छेतना है उसमें उसकी मुलभूत बात यह कि जब आप उसको निरपेक्च धंग से, किसी परिणाम के सापेक्च नहीं, किसी लक्ष के सापेक्च नहीं, किसी स्वार्थ या स्वाभाविक प्रवित्ति के सापेक्च नहीं, जब आप उसे एक करतब के नियम के रूप में करते हैं, तभी आप नैतिक होते हैं, तो इस प्र कैसे explain किया जा सकता है नीतिसास्त्र के दो मूलभूत प्रश्न होते हैं एक प्रश्न ये होता है कि मेरे लिए किया अच्छा है और दूसरा प्रश्न ये होता है कि मेरे लिए क्या सही है हम लोग इसको ऐसे कह सकते हैं कि जब हम लोग नीतिसास्त्र के विशय को पढ़ते हैं तो दरसल नीतिसास्त्र का जो विशय है इसमें इसके हम ये कह सकते हैं कि इसके दो मूलभूत क्या होते हैं प्रश्ण होते हैं जो दो दो मुल्भूत प्रश्णों को अगर हम लोग सरल व्यवहारिक भाषा में अगर उनकी बात करें तो एक प्रस्ण यह होता है कि मेरे लिए क्या अच्छा है अगर व्य हास की दुनिया से जोड़कर देखें तो मेरे लिए क्या अच्छा है? What is good for me? यह प्रसन में हम लोगे कह सकते हैं कि यह अच्छा का सुभका या गुड का प्रश्न है एक दूसरा प्रश्न भी होता है और वो प्रश्न क्या होता है? कि मेरे लिए क्या सही थे एक दूसरा प्रश्ण है वह प्रश्ण क्या है वह प्रश्ण ये है कि मेरे लिए मेरे लिए क्या सही है what is right for me what is right for me अब यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो जो नीतिसास्त्री विचारक रहे हैं उनके बीच में इन प्रश्णों के उत्तर को लेकर प्यापक मतवेद हैं मेरे लिए क्या अच्छा है यहाँ पर एक और सवाल उठता है कि मैं किस अच्छे की बात कर रहा हूं कुछ चीजे मेरे लिए तातकालिक रूप में अच्छी होती हैं जैसे एक आरेयस की तयारी कर रहे एक मध्धम वरगी परिवार से तालुक रखने वाले व्यक्ति के लिए नौकरी हासिल करना उसके तातकालिक रूप में अच्छा है तो कुछ चीजे ऐसी होती हैं जो तातकालिक रूप से अच्छी होती हैं लेकिन वो कभी भी जीवन में अंतिम अच्छाई के रूप में इस्थान नहीं बना सकती हैं और सुख को प्राप्त करने का तरीका पैसा है तो पैसा एक क्या है इस्टूमेंटल वैलू है वह तातकालिक रूप से अच्छा है दिर्गकालिक और अंतिम रूप से अच्छा हो यह जरूरी नहीं है इसका मतलब कि जब हम ये सवाल उठाते हैं कि मेरे लिए अच्छा क्या है तो कुछ शीजे मेरे लिए तातकालिक रूप से अच्छी होती हैं और कुछ शीजे मेरे लिए क्या होती हैं मेरे लिए अंतिम रूप से अच्छी होती हैं जो आपका प्रश्ण है उसमें अंतिम उसमें साधन के रूप में जो अच्छा होता है उपकरन के रूप में जो अच्छा होता है जो तातकालिक रूप में अच्छा होता है उसकी बात नहीं है जो अंतिम रूप में अच्छा होता है अंतिम रूप में अच्छा मतलब आप जीवन के चरम लक्ष की बात कर रहे हैं आप ये कह रहे हैं कि जीवन में सबसे अंतिम में व्यक्ति क्या पर चाहता था है जैसे ही। जब आप अब्राहम मासलो के अभिप्रेर्णा के सिध्धान्त को पढ़ते हैं तो अब्राहम मासलो अपने अभिप्रेर्णा के सिध्धान्त में कहते हैं कि व्यक्ति को व्यक्ति की जो उसकी जो दैहिक आवशक्ताएं हैं उन दैहिक आवशक्ताओं के पूरा होने के बाद उसकी कुछ दूसरी जो आविशक्ता होती है नीड हायरार्की में उसके पूरा होने की अपेक्छा होती है और वहां से उसे मौटिवेशन मिलता है लेकिन जो उसे अंतिम रूप से लगातार मौटिवेट करती है वो है सेल्फ एक्चुलाइजेशन तो वाट इस अल्टिमेट गुट फॉर्द हीूमन भींग दा आंसर वुड़ बी सेल्फ एक्चुलाइजेशन आत्मसिद्धी इसी तरह से जब अरस्तु को पढ़ेंगे तो अरस्तु के नैतिक चिंतन में एक शब्द प्रयोग किया गया है यू डुमेनिया की अवस्था की तरफ पहुच रहे हैं तो मनुष्य के जीवन का अंतिम शुब क्या है जो अंतिम सुब है वो अंतिम लक्च है और इस तरह से कुछ चीजें तातकालिक रूप में अच्छी होती है कुछ चीजें अंतिम रूप में अच्छी होती है जैसे जितन सुखवादी है वो हमेशा ultimate good की जो व्याक्या करते हैं उसमें वे हमेशा ये कहते हैं कि केवल जो सुख है केवल जो pleasure है वही अंतिम रूप से कहा अच्छा है pleasure के अलावा दुनिया में कोई भी चीज अंतिम में अपने आप में अच्छी नहीं है और इसलिए उनको सुखवादी का जाता है तो सुखवादी जो है pleasure is good इस प्रकार के दृष्टिकोन को प्रतिपादित करेंगे लेकिन can't ultimate good की explanation में सुखवादियों से सहमत नहीं है कांट ये कहते हैं कि इस दुनिया में जितनी भी मानसिक अवस्थाएं हैं जितनी भी भौतिक चीजें हैं वो अच्छी हो सकती हैं लेकिन अपने आप में बिना किसी शर्त के वो अच्छी हो ये जरूरी नहीं है इस संसार में या इस संसार के बाहर ऐसी कोई वस्तु नहीं है ऐसे किसी भी वस्तु की परिकल्बना संभव नहीं है जो बिना किसी शर्त के अच्छी हो सुब संकल्प को छोड़कर सुब संकल्प ही एक ऐसा रत्न है जो अपनी प्रकास से आलोकित रहता है तो जब अप अंतिम रूप से अच्छे की ultimate good की व्यात करेंगे तो एक तरफ बेंथम, जीयस मिल जैसे जो विचारक हैं वो अंतिम सुभ की व्याख्या सुख से करेंगे और दूसरी तरफ कांट जैसे जो विचारक हैं वो अंतिम सुभ की व्याख्या सुभ संकल्प से, सदिक सब्संकल्प से सदिक्षा से या गुडविल से कह करेंगे इस तरह से अगर आप देखें तो कांट अंतिम शुब की व्याख्या में सुब्संकल्प या सदिक्षा की बात करते हैं और इसमें वो कई उदाहरनों के द्वारा यह बात कहते यह सकता है की प्रतिभा अच्छी है डाने कहते हैं बिलकुल प्रतिभा अच्छी हो सकती है लेकिन अधिकर ब一定 Insurance किया जा सकता है इसका मतलब साइव है और चीज अपने आप में अच्छी नहीं होती हमेंशा अच्छी नहीं होती परेडामों के दिश्च से भी हमेशा अच्छी नहीं होती दरसल जो किसी भी चीज के साथ जो हमारा मोटिब जुडता है वह मोटिब ही उसे अच्छा और बुरा बनाता है तो यहां पर प्रतिभा का तर्क शक्ति का ताकत का धैरे का कला का इन सब का दुर्पयोग किया जा सकता है अच्छे स्वास्थ का दुर्पयोग किया जा सकता है लेकिन सुभ संकल्प जो है उसका दुर्पयोग नहीं हो सकता तो कांट के नीटि सास्त्र में अंतिम सुभ की व्याक्या सुखवादियों से बिल्कुल अलग की गई है जहां सुभ मनुष्य के जीवन के लिए अन्तिम रूप से अच्छा क्या है तो सुखवादी उसकी व्याख्या सुख के आधार पर करेंगे पून्टा वादी उसकी व्याख्या मनुष्य के व्यक्तित्तों में नहित संभावनाओं को साकार करने के द्वारा करेंगे वह आत्मसिध के द्वारा करेंगे वे यूडी मोनिया के द्वारा करेंगे अंतह प्रग्यावादी जो व्याख्या करेंगे अंतिम सुभ की वो इंट्यूशन के द्वारा realize किए गए value के आधार पर करेंगे लेकिन can't अंतिम सुभ की व्याक्या सुभ संकल्प के आधार पर करते हैं तो अब यहां पर आप देखिए कि अंतिम सुभ की जो व्याक्या है ultimate जो good है अंतिम सुभ की अलग-अलग व्याक्याएं आपको मिलती हैं और यहीं से कांट के मत की जो विशिष्टता है उस विशिष्टता को आप समझ सकते हैं जैसे सुख वादी जो है वे अंतिम सुभ की मनुष्य के लिए अंतिम रूप से अच्छा क्या है तो उसको सुख या प्लेजर के द्वारा explain करेंगे अगर हम यहां पर जो पूरतावादी जो perfectionist हैं अगर हम उनकी बात करें तो पूरतावादी अंतिम सुभ की व्याक्या आत्मसिद्ध से करना चाहेंगे जो अंतह प्रग्यावादी हैं intuitionist हैं वो अंतह प्रग्या मनुष्य के भीतर पाई जाने वाली एक ऐसी मानसिक सक्थी जो से सही और गलत अच्छे और बुरे का बोध कराती है उस अंतह प्रग्या के द्वारा अंतिम अंतह प्रग्या के द्वारा जो अनुभूत जो मूल्य हैं उन मूल्यों के द्वारा अंतिम व्याख्या करेंगे लेकिन जो बुद्धिवादी हैं जो करतब व्यवादी हैं ये बुद्धिवादी और करतब व्यवादी और उसमें भी कांट जैसे जो विचारक हैं वो अंतिम्शुभ की व्याख्या सुभ संकल्प या सदिक्षा से करते हैं तो एक तो ये बात आपको क पड़ेगी कि अंतिम सुब क्या है तो इस विश्व में इससे बाहर ऐसी कोई वस्तु नहीं है जिसकी हम परिकल्प ना कर सकें जो बिना किसी शर्त के अपने आप में सुब है केवल सुब संकल्प को छोड़ कर कोई भी चीज ऐसी नहीं है जिसको परिस्थतियां शर्त इन संकल्प के आधार पर प्रभावित न किया जा सके तो इसलिए सुब संकल्प को विकरते अब इसका दूसरा पहलू है कि आखिर ये सुब संकल्प गुडविल जो है वो है क्या ये सदिक्षा होती क्या है तो बहुत सिंपल सी बात है कि ये सुब संकल्प या सदिक्षा क्या यह दरसल मनुष्य के भीतर पाई जाने वाली करतब की छेतना है अब यहां पर एक और सवाल उठा कि मनुष्य अपने जीवन में विभिन प्रकार के कारे करता है कांट मनुष्य के जो कारे हैं उनको तीन वर्गों में बाट कर देखते हैं कहते हैं वे कि कुछ ऐसे कारे हैं जो मनुष्य स्वाभाविक प्रवितिवस प्रेरित होकर स्वाभाविक प्रवितियों से प्रेरित होकर करते हैं मनुष्य के भीतर दया है, मनुष्य के भीतर हमदर्दी है, मनुष्य के भीतर इमानदारी है, तो मनुष्य कई बार अपनी स्वाभाविक प्रवित्तियों से संचालित होकर कारे करते हैं, कई बार मनुष्य ऐसा भी होता है कि अपने स्वार्थ से प्रेरित होकर या सुख से प्रेवित होकर कारे करते हैं लेकिन कुछ कारे ऐसे होते हैं जिसमें मनुष्य करतब के आधार पर करतब समझ कर उन्हें करते हैं तो जो कारे हम सुक्र के लिए करें अगर मैं अपने फरच को शुख के लिए अंजाम दे रहा हूं अगर मैं अपने करतब्यों की पूरती सुखों की प्राप्ति के लिए कर रहा हूं अगर मैं अपने करतब्यों की पूरती स्वाभाविक प्रवित्ति वस कर रहा हूं तो कांट का कहना है कि ये काम अपने आप में नैतिक नहीं है एक दुकानदार है जो अपने ग्राहकों को उचित दाम पर चीजें इसलिए बेचता है ताकि उसकी दुकानदारी अच्छे तरीके से फलती फूलती रहे तो कांट यहां पर कहेंगे कि उसका ये करतब प्रसंसनी होते हुए भी नैतिक दृष्ट से अच्छा नहीं है या नैतिक दृष्ट से नैतिक कसोटी पर इसको क्या अच्छा नहीं माना जा सकता क्यों कि वो अपना फर्ज समझ कर किसी कारे को अपना करतब मान कर इस नियम के अनुसार कारे नहीं कर रहा है और यहीं पर कांट के उपर आक्छेप लगा कि वे कठोरतावादी हैं क्योंकि अगर हम जजबाती होकर अगर हम थोड़ा इमोशनल होकर सिंटिमेंटल होकर हम दर्दी में आकर दया में आकर करुणा में आकर दयालुता में आकर किसी की मदद करते हैं तो कांट जैसे बिचारक ये कहेंगे कि इसका चुकि आपने इसको करतब की चेतना से पूरा नहीं किया है इसलिए ये प्रसंसनी होकर भी नैतिक द्रिश्टे से कोई मूले नहीं रखता इसलिए पेटन जैसे गिचारकों ने कहा कि कांट का जो नितिसास्त्र है उसमें कठोरतावाद है लेकिन कांट का प्वाइंट अभ्व ये था कि माल लिजिये कि कोई काम मैं कोई काम हम्दर्दी से दयालुता से करुणा से प्रिरित होकर कर रहा हूं कल को वो भावना अगर मेरे भीतर नहीं रहेगी तो मैं वो काम नहीं करूँगा जबकि जो काम नैतिक होते हैं वो हमेशा हर परिस्थिती में क्या है नैतिक होते हैं तो कारियों की जो सारभावमिकता होती है उस सारभावमिकता का क्या हो जाएगा करतब के सिद्धान्त से दूर है एक बात दूसरी बात अगर हम कहते हैं कि कोई कारे अपसुख प्राप्ती के लक्ष के लिए किया जाए तो यहां पर एक नियम बनता है कि करतब की पूर्ती सुख के लिए किया जाए ये भी कांट के करतब के लिए करतब के सिद्धान्त के से विपरीत है क्योंकि कांट कांट की यह कहना है कि अगर आप कहते हैं कि मुझे मनस्ष सुख पराप्ड करना चाहता है और इसलिए उसे यह कारे करना चाहिए तो यह अपने आप में कोई नैतिक चीज नहीं है कांट कहा करते थे कि यह बहुत स्पस्ट चीज है कि सुख का सिद्धान्त तो आत्मप्रेम का सिद्धान्त है और आत्मप्रेम में नेतिकता कहां होती है इसलिए कांट के यहां गुडबिल का जो मतलब है वो यह है कि व्यक्ति करतब के लिए करतब के सिद्धा सिद्धान्त से संचालित हो तो कांट के हां अंतिम सुभ जो होगा उस अंतिम सुभ में क्या है करतब के लिए करतब के सिद्धान्त से संचालित हो और एक करतब के लिए करतब का सिद्धान्त हमें हमारी एक्छाओं से नहीं मिलता हमें हमारी भावनाओं से नहीं मिलता कांट का कहना है कि ये हमें अपनी बुद्ध से मिलता है ये हमारी शुद्ध बुद्ध का आदेश है हमारी एक्छाओं और हमारे बुद्ध के बीच में संगर शलता रहता है हमारी जो एक्छाएं हैं जो प्रवितियां हैं वो हमारे बुद्ध के बुद्ध से बिल्कुल बिपरीत बातों की तरब भी संकेत करती हैं, इसलिए एक्छाओं के अधीर जो कर्म किये जाते हैं, एक्छाओं से संचालित होकर जो कर्म किये जाते हैं, उन्हें एक्छाओं से प्रिरित किये जाने वाले कर्मों में नैतिकता का समाविश नहीं होता, अगर आप करतब की चेतना से चालीत होकर कोई कारे नहीं कर रहे हैं तो कांट उसको नैतिक नहीं मानेंगे अब यहां पर जो करतब्य के लिए करतब्य का सिद्धान्त है वो अगर कांट के अनुसार अंतिम शुब का पार्ट है अंतिम सुब से जुड़ा हुआ है तो यह किस प्रकार का आदेश है यह निरपेक्ष आदेश है जब किसी कारे को करने में किसी परडाम या लक्ष के द्वारा निरधारित होते हैं तो उसको कांट सापेक्ष आदेश कहते हैं जब आप किसी कार को करने में किसी लक्ष या परिडाम से निर्धारित नहीं होते हैं तो उसको कांट निर्पेक्ष आदेश कहते हैं तो जब आप कर्तब की चेतना से संचालित होकर कर्तब के लिए कोई कर्तब पूरा कारे करते हैं, तो यहाँ पर आप किसी निस्चित परणाम या लक्ष के सापेक्ष कारे नहीं करते हैं, और इसलिए कांट में जो सुब संकल्प है, जो शुब की व्याक्या है, वह उनके सापेक्ष आदेश और निर्पेक्ष आदेश के जो अंतर पर ठिक जाती है और निर्पेक्ष आदेश से एक प्रकार से क्या है जुड़ जाती है तो हम लोग यहां पर यह देखेंगे कि पार्ण्ट सापेक्श आदेश और जो निर्पेक्श आदेश है, इस निर्पेक्श आदेश के बीच में क्या फर्क करते हैं। सापेक्ष आदेश को इंगलिस में रिलेटिब इंपरेटिब कहते हैं रिलेटिब इंपरेटिब कहते हैं हाइपोथेटिकल इंपरेटिब भी कहा जाता है हाइपोथेटिकल इंपरेटिब भी कहा जाता है और निरपेक्ष आदेश को इंगलिस में कैटोगोरिकल इंपरेटि कहा जाता है अब हमें ये देखना है कि कांट के हां जो अच्छाई की व्याख्या है वह निर्पेक्ष आदेश से कैसे जुड़ी हुई है और अंतिम रूप में मनुष्य के लिए अच्छा क्या है वह कैसे निर्पेक्ष आदेश से जुड़ा हो इसको आपको देखना है मैंन उनके हाँ सुब संकल्प से जुड़ी हुई है गुडविल से जुड़ी हुई है और सुब संकल्प क्या है करतब की चेतना से प्रेरित होकर किये जाने वाले कारे, जब आप करतब की चीतना के लिए कोई कारे करते हैं, तो वो क्या होता है? निर्पेक्ष आदेश होता है, इसलिए टांट के यहां अंतिम स्भु जो है, वो सापेक्ष और निर्पेक्ष आदेश के अंतर पर आधारित है, कि जब आप किसी कारे को किसी परिणाम या लक्ष के द्वारा निरधारित कर देते हैं तुसे सापेक्ष आदिश कहते हैं जैसे कि यदि आप परिक्षा में सफल होना चाहते हैं तो खूब परिस्रम करें यहां पर क्या है कि जो लक्ष है वो लक्ष क्या है सफलता का है परिस लॉषरम क्या हो गया साधन हो गया तो किसी परिनाम है लगी को ठीक करना इसमें इसमें किसी कारे इसमें किसी कारे या किसी कारे को परिणाम या लक्ष के द्वारा किसी कारे को परिणाम या लक्ष द्वारा निर्धारित किया जाता है निर्पेक्षादेश का जो यहां पर सिद्धान्त है इसमें किसी कारे को किसी परडाम या लक्ष से निर्धारित नहीं करते हैं जैसे कई बार जब ऐसे भी केसे होते हैं कि किसी के परिवार का कोई व्यक्ति बहुत बिमार है आई सी यू में है और डाक्टर्स का यह कहना है कि अब मेडिकल वे में अगर सोचा जाए तो ये इंपॉसिबिल है कि यह व्यक्ति नारमलसी या नारमल लाइफ कोемся का है अब फिर से जी सकते हैं और ये life supporting machines पर हैं इसलिए जो है अब कोई उमीद नहीं बची हुई है इसके बावजूद भी जो परिवार के लोग हैं जो परिजन हैं वे कहते हैं कि हम तो अपने फर्ज के लिए कर रहे हैं और बस क्या है कि आप इनको तकलीफ न हो कुछी भी प्रकार की life saving machines पर जितने दि ये चलें कई बार क्या होता है कि हम जब कुछ करते हैं तो उसमें नतीजों को आधार नहीं बनाते हैं परिणाम या लक्ष को आधार नहीं बनाते हैं और जब हम परिणाम या लक्ष को आधार नहीं बनाते हैं तो वहां पर जो हमारा जो हमारे बुद्ध से आदेश मिलता है वो निर्पेक्ष आदेश होता है फिर हम किसी निश्चित लक्ष के निश्चित परिडाम के सापेक्ष कारेट ही कर रहे होते हैं तो जो नैतिकता है जो नैतिक नियम है कि वो सापेक्ष आदेश नहीं होते हैं कांट का कहना है कि वो निर्पेक्ष आदेश कह होते हैं इसको आप एक और उदारन से समझें कई बार लोग कहते हैं कि यार बहती गंगा है इसमें हाथ दोलो उनके कहने का मतलब होता है कि अगर सब लोग फायदा उठा रहे हैं या कुछ गलत कर रहे हैं तो आप अकेले सही करके क्या करोगे कई बार केसी स्टेडी में भी सवाल पूछा जाता है कि आप किसी डिपार्टमेंट में पहुशते हैं और वहां देखते हैं कि हर व्यक्ति क्या है नियम के विप्रीद कार कर रहा है या नियमों का पालन नहीं कर रहा है नियमों के उपेक्षा कर रहा है तो आप अकेले क्या क चीजों को सोचने के बजाए आप सबके सापेक्ष सोचिए आप ये सोचिए कि क्या इसको सभी के द्वारा नियम बनाया जा सकता है अगर किसी कारे को करने में सभी के द्वारा एक नियम के रूप में उसे किया जा सकता है इसका मतलब कि उस कारे में सारभो मिकता है जो सापेक्ष आदेश वाले कारे होते हैं उनमें सारभो मिकता नहीं होती है में एक प्रकार के कारे को सीधे सीधे कहते हैं कि यह कारे कुछ लोग ही प्रयासिश के लिए अपनी कुछलता को बढ़ाने की कोशेश कुछ लोगों के द्वारा ही की जाती है सुकh की चाह तो सबको होती है लेकिन अपनी skills को इनेहेंस करनी की जो का होती है। वो कुछ लोगों के पास ही होती है। तो इसलिए कांट यहां पर बहुत आसनले के साथ चीजों को डील कर रहे हैं। वह यह कह रहे हैं, कि जैसे ही आप किसी नतीजे के द्यान में रक कर किसी कारे को अँजाम देते है। आपका कारे प्रसंसा हो सकती निंदा हो सकती लेकिन वो नैतिक कारे नहीं है क्योंकि नैतिकता निर्पेक्ष होती है नैतिकता निर्पेक्ष आदेश के सिधांत से संचालित होती है तो यह उन पहला अंतर है दूसरी बात है कि जितने सापेक्ष आदेश होते हैं उसकी जो निसेस्टी होती है वो ब्यक्तिगत एक्छाओं से स्वतंत्र होती है, उसमें कहीं रही एक आपजेक्टिविटी आती है, तो हम दोग दूसरा पॉइंट लिख सकते हैं, कि जो सापेक छादेश है, इसकी अनिवारता, इसकी जो अनिवारता है, अनिवारता, ब्यक्तिगत, इसकी अनिवारता, ब्यक्तिगत एक्छाओं पर आधारी तो होती है, आधारी तो होती है, दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इसकी जो अनिवारता है, इसकी अनिवारता, ब्यक्तिगत एक्छाओं पर जो ब्यक्तिगत एक्छाओं पर आधारी तो नहीं होती है, यह ब्यक्तिगत एक्छाओं से अलग है, दरसल यह जो सापेक्छादेश होता है, जो रिलेटिव इंपरेटिव है, यह भावना अत्वा स्वाभाविक प्रवित्ति से उत्पन आधेश है, दूसरी तरब जो निर्पेक्ष आधेश है, यह शुद्ध बुद्ध का आधेश है, इसका परिस्थितियों, परिणामों, मैटेरियल, इन सब से क्या है, कोई रिस्ता नहीं होता है, कांट सापेक्ष आधेश के तहत किये जाने वाले कारियों को दो प्रकार के कारे, दो स्रेडियों में बाढ़ते हैं, एक को कहते हैं कि कुछ ऐसे भी सापेक्ष आधेश होते हैं, जो कुछ लोगों के द्वारा ही किये जाते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं, जो सब के द्वारा कोशिज की जाती है, जैसे सभी के द्वारा सुख की चाह होती है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सापेक्ष आधेश, दो प्रकार के होते हैं, यह जो दो प्रकार के सापेक्ष आधेश है, इसमें आप देखेंगे कि एक प्रकार का जो आधेश है, सापेक्ष आधेश में जो एक प्रकार का आधेश है, उसको वे कहते हैं कुशलता के नियम, जैसे मान लीजिए कि कोई वैज्ञानिक बनना चाहता है, तो उसे विज्ञान की पढ़ाई करनी होगी, लेकिन यह सब लोगों के लिए जरूरी नहीं है, तो यह कुशलता के नि ऐसे होते हैं, जो सभी के द्वारा चाहे जाते हैं, उसको वे दूरदर्शिता से जोड़ते हैं, इसको दूरदर्शिता के उपाय के रूप में कहते हैं, तो इस तरह से कांट का कहना है कि सापेक्ष आधेश भी दोत रहके होते हैं, एक कुछ लोगों के द्वारा, कुछ क पोशलों के विकास के संदर्व में कुछ कारियों को किया जाता है, दूसरा सभी के द्वारा किया जाता है, लेकिन जहां तक निर्पेक्ष आदेश की बात है, तो कांट की एक किताब है, Groundwork of the Metaphysics of Morals, इसमें वे निर्पेक्ष आदेश को पाँच सूत्रों में बैक्त करते है निर्पेक्ष आदेश के पाँच सूत्र हैं, एक है सारभहौमिक आदेश का सूत्र, ऐसे किसी भी नियम के अनुसार आचरन मत करो, जिसे तुम सारभहौमिक न बना सको, जैसे कि जूट बोलने को सारभहौमिक नहीं बनाया जा सकता, धोखा देने को सारभहौमिक नहीं ब भ्हौमिक्त आदेश का सूत्र है दूसरा जो सूत्र है उसको वे प्रकृत आदेश का प्रकृत आदेश का सूत्र कहते हैं तीसरे को वे कहते हैं स्वतंत्रता का सूत्र स्वतंत्रता का शूत्र शभी व्यक्कियों को साध्यमाननी का शूत्र और साध्यों के राज्य का शूत्र इसका मतलब यह है कि वे कहना चाहते हैं कि जो नैतिकता है उसके जो आदेश होते हैं उन आदेशों में सारभाव मिक्ता सुपंतरता साथ देमानना ये सब चीजे कहनीत होती हैं इसका मलब इनसान की नैतिक जिंदगी कांट के अनुसार कुछ नियमों कुछ मोरल लौ से संचालित हो रही है ये बात वे कह रहे हैं तो अब अब आप देखें कि ultimate good क्या है जब मैं ऐसे नियम के अनुसार आचरन करूं जिसको मैं सारभावमिक बना सकूं ऐसे किसी भी नियम के अनुसार आचरन मत करो जिसे तुम सारभावमिक ना बना सको किसी भी व्यक्ति को साधन मत समझो प्रतेक व्यक्ति को साध्य समझो जिन नियमों को तुम पालन कर रहे हो उन नियमों का बनाने वाला खुद को समझो, सुम्झो सोयम को समझो, सुततता का नियम और इसके साथ अपने आपको एक एसे राज एक ऐसे समाज का सदस्य माणों जिसमें हर व्यक्ति का साथ है, तो ये जो कांट के यहां जिस प्रकार के जिन नियमों की बात की जा रही वो उनके अंतिम शुब के ब्याख्या से जुड़ जाएंगे कि बही अल्टिमेट गुड जो है वो अल्टिमेट गुड क्या है अल्टिमेट गुड ये है कि व्यक्ति करतब की चेतना से प्रेरित होकर ऐसे कारे करे ज जिन कारियों में वो प्रतेक व्यक्ति को साध्य समझे, जिसमें जिन नियमों का वो पालन कर रहा हो उन नियमों को स्वयम को बनाने वाला समझे, जिनमें साध्यों, जिनमें एक ऐसे समाज का अपने आपको सदस्य माने, जिस समाज जो समाज है, उस समाज में सभी व्यक्ति क है साथ देहों अब एक और दिल्चस्प बात है कि कांट क्या अपने अंतिम शुभ की व्याक्या में आनंद को बिल्कुल इस्थान नहीं देते क्या कांट के ऊपर ये जो आरोप लगाया जाता है कि वे कठोरता वादी हैं ये आरोप क्या पूरी तरह से सही है देखे कांट के बारे में ये समझना जरूरी है कि कांट उच्चतम शुभ और पूर्ण शुभ के बीच में अंतर करते हैं अब यहां पर आप समझें कि अभी तक आपने समझा कि कांट के यहां एक अंतिम शुब है एक अल्टिमेट गुड है दूसरा कांट के नीति सास्तर को आप पढ़ेंगे तो एक वे सुप्रम गुड की बात करते हैं और दूसरा कम्प्लीट गुड की बात की जाती है एक है इस्ट गुड या सुप्रिम गुड और दूसरा है कम्प्लीट गुड यह बात बहुत क्लियर होनी चाहिए कि जो गुडबिल है जो शुब संकल्प है वो सुप्रिम गुड है जो करतब की चेतना है वो उसके अनुसार कारे करना जो है वो सुप्रिम गुड है हमारे कारियों का लक्ष कभी भी आनंद या सुख की प्राप्ती नहीं होना चाहिए इस बात को तो भी कहते हैं लेकिन इसके साथ हुए यह भी कहते हैं कि जो पूर्ण शुब है उसमें दरसल शुब संकल्प भी है करतब की चेतना भी है और इसके साथ आनंद भी है जो अपने करतब्यों का पालन करतब्य मान करता है उसे आनंद भी प्राप्त होना चाहिए इसलिए कांट के पूर्ण शुब की अवधारना में आनंद का समाविश है इसलिए पूर्ण सुब संकल्प प्लस आनंद है सदगुन वर्चू प्लस आनंद है उच्चतम शुब प्लस आनंद है इसलिए कांट यहां पर जो अल्टिमेट गुड है उस अल्टिमेट गुड की व्याक्या में सेंस अप ड्यूटी को ड्यूटी फॉर्द ड्यूटी को मानते हैं लेकिन इसके साथ ही वे complete good की जब ब्याख्या करते हैं तो वहाँ पर वे आनंद की उपेक्षा नहीं करते हैं कांट के पूरे नीति सास्त्र की कुछ ऐसी बाते हैं जो बाते उन्हें दूसरों से अलग बनाती हैं जैसे जितने सुखवादी हैं वो मनुष्य के कारियों का जो नैतिक आउचित्त है वो सुख के आधार पर तै करते हैं कांट सुखवाद को पूरी तरह से नकारते हैं और सुखवाद और बुद्धिवाद में विवाद और जगड़ा हमेशा से रहा है कांट करतब की चेतना के आधार पर नैतिकता का निर्धारन करते हैं दूसरी बात कांट हमेशा क्या है परिणाम निर्पेक्षता की बात करते हैं इसलिए वो करतब व्यवादी होने के साथ साथ वो दरसल परिणाम निर्पेक्ष डियांटोलॉजिकल एथिक्स की आउधारना को आगे बढ़ाते हैं कि कांट के यहां नैतिकता की एक जरूरी विशेष्टा सारभवमिक्ता है जो चीज हम सबके लिए नहीं बता सकते हैं वो चीज नैतिक नहीं है इसलिए किसी भी कारे के नैतिक होने का जो आधार है वह नैतिक होने का आधार दरसल उस कारे को सभी नियम के रूप में सुविक करते हुए कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं इससे कहता होता है एक उडाहरन से आप बज़ बात को समझिये एक राजा ने एक बहुत बड़ा असना निसरा और अपने मंत्रियों के सामने राजा ने प्रस्ताव रखा कि तालाब में पानी या दूद भरा कैसे जाए तो मंत्रियों में से एक ने प्रस्ताव रखा कि तालाब जो है उसको दूद से भरने के लिए सभी जितने भी नगर के नागरिक हैं उनसे कहा जाए कि वे अपने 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 घर से एक एक घड़ा दूद क्या है तालाब में लाकर डाल दें नगर के नागरिकों ने ये सोचा कि सभी लोग तो दूद डालेंगे ही डालेंगे तालाब में अगर मैं एक घड़ा पानी डाल दूँगा तो कहां पता लगेगा और इस तरह से तालाब में जब ये आदेश राजा ने दे दिया कि इसको दूद से प्रतेक नागरिक एक एक घड़े दूद इसमें दान करे तो सभी ने यही कहा है सभी ने इस आदेश की अपने हिसाब से व्याक्या करते हुए घड़े के बज़ाए तालाब में पानी डाला तालाब को जब निरिक्षन किया गया तो पाया गया कि तालाब पानी से भरा हुआ है अब यहाँ पर एक सोचने वाली बात ये है कि सभी ने काम करते हुए अपने बारे में तो सोचा लेकिन सभी ने ये नहीं सोचा कि अगर दूसरे भी ऐसा ही करेंगे तो क्या होगा अगर दूसरे भी तालाब में पानी डालेंगे तो क्या होगा इस उदाहरन से सबक हमें ये मिलता है कि नैतिकता का निर्धारन जो है इस आधार पर होता है कि जो कारे सबके द्वारा किया जा सके वही कारे नैतिक होता है और यही सारभावमिकता का आदेश है इसके साथी कांट के नैतिक चिंतन की एक और बहुत महत्पुन विसेश्था है जिसमें वे मानवी अगरिमा मानवता वादी नीति सास्तर को स्थापित करते हैं जो चीजें हमारे लिए कीमती हैं वो चीजें कभी भी हमारे बराबर नहीं हो सकती जैसे मोबाइल हमारे लिए एक कीमती चीजे हो सकती है लेकिन मोबाइल मेरे बराबर नहीं हो सकता दुनिया में जितनी भी चीजें हैं वो व्यक्ति के लिए सिर्फ और सिर्फ साधन होती है उनको कभी भी साध्ध के रूप में नहीं लिया जा सकता कांट के नैतिक चिंतन की ये भी एक बहुत महत्पूर्ण विशेशता है कि दुनिया में कोई भी चीज क्या है साधन के रूप में ली जा सकती है भौतिक वस्तुमें साधन के रूप में ली जा सकती है लेकिन व्यक्ति को कभी भी साधन के रूप में सुविकार नहीं किया ज चाहिए तो यह कांट के आरेस 2021 के कुष्चन के बहाने कांट के जो सिधानतों की जो इंटर लिंकिंग है उस पर आप से बात की गई ताकि आप कांट के नैतिक चिंतन की खूबियों को उसकी विशिष्टता को उसके अनुठेपन को समझते हुए आप ऐसे प्रश्णों का उत आप दे समझा जाए किसी को साधन न समझा जाए तो उसमें कांट के द्वारा बताएगे कौन से नियम का उलंगन होता है प्रतेक व्यक्ति को स्वयम में साध्य समझा जाए साधन नहीं क्योंकि जब हम जूट बोलते हैं तो जूट बोलते समय हम दूसरे को साधन बना लेते हैं हम इसी तरह से जूट बोलते से इसी तरह से रिश्वत खोरी करते समय हम दूसरे को साधर बना लेते हैं अपने मकसद के लिए तो कांट इस दृष्ट से बहुत प्रासंगिक भी हैं क्योंकि बाकी लोग आपको इस बात का बहुत रैशनल उत्तर नहीं देंगे कि कोई चीज अनेतिक क्यों है कोई चीज नेतिक क्यों है कांट इन दोनों का कांट को नेतिक चिंतन में इन दोनощं प्राउlles अक्तिस थेमित 있죠 कि वह अट नियम है और यह नियम बुद्ध का आदेश है तो इस तरह से कांट का जो नीटी सास्त्र है वह इन मामलों में कह विसिस्ट है और कहने के आउशक्ता नहीं है कि जो आज मानो वाद मानो अधिकार इन सब की जो धारना है वो कांट के इनहीं नैतिक विचारों पर क्या है आधारित है तो इस तरह से आप ऐसे प्रश्टों को को साल्व करेंगे इसमें इस प्रकार की इंसाइट सोनी चाहिए इसमें इस प्रकार का एप प्रोच होना चाहिए इन पॉइंट्स को डिसकस करना पड़ेगा इन बातों को गौर करते हुए चाहे हो पचास सब्द के प्रस्णाएं चाहे हुए सव सब्द के प्रस्णाएं उन का पुत्तर क्या है लिख सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद की